बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students, I am your English teacher Khalid Hussain. हमारा आज का आज का लेक्चर लेसन नंबर 27 की एक्सरसाइज ही के बारे में है। तो चलिए इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए स्टार्ट करते हैं। जी बेटा, तो आज हम अपने लेक्चर में लेसन नंबर 27 की एक्सरसाइज करेंगे। तो आप अपनी बुक का पेज नंबर 158 खोल लें। तो इसके ए पोर्शन में देखें बेटा, For each word in list A, find a word or phrase of similar meaning in list B. यानी लिस्ट ए में दिए गए जो अल्फाज हैं, आपने इनके सिमिलर मीनिंग वाले लिस्ट बी से अल्फाज तलाश करने हैं, सर्च करने हैं और उन्हें आंसर वाले कॉलम में, जो कि मैंने तीसरा कॉलम बनाया है जो रेड कलर्ड है, इसमें आपने उसी मुतलका लफ्ज़ के सामने लिखना है। जैसा कि देखें फॉर्मली है, अब फॉर्मली का आंसर जो है लिस्ट बी में है in accordance with rules and custom. चार नंबर पर देखें लिस्ट बी में, तो आप इस आंसर को इस आंसर वाले कॉलम में फॉर्मली के बिल्कुल सामने लिखेंगे। इसी तरह प्रपोजल लफ्ज़ का जो लिस्ट बी में मीनिंग है वो है ऑफर, पुट फॉरवर्ड और कंसीडरेशन। इसे आप प्रपोजल के बिल्कुल सामने आंसर वाले कॉलम में लिखेंगे। इसी तरह हेस्टनिंग है, हेस्टनिंग का आंसर जो है वो हरिंग है। हरिंग देखें बिल्कुल उसके सामने ही लिखा गया है, इसका मतलब जल्दबाजी होता है, जल्दी में होना होता है, तो आप हेस्टनिंग के सामने आंसर वाले कॉलम में हरिंग लिख देंगे। इसी तरह कंसीडरेशन लफ्ज़ है, इसका आंसर जो है वो केयरफुल थॉट होगा। लिस्ट बी में देखें केयरफुल थॉट नंबर छः पर, तो आप नंबर चार पर कंसीडरेशन के बिल्कुल सामने आंसर वाले कॉलम में केयरफुल थॉट लिख देंगे। पांचवें नंबर पर लफ्ज है इनहेरिट। क्या लफ्ज है? इनहेरिट। इसका आंसर है receive property at someone's death. Number दो पर लिस्ट बी में दिया गया है, तो आप इसे इनहेरिट यानी नंबर पांच के बिल्कुल सामने आंसर वाले कॉलम में लिख देंगे। इसके बाद नंबर छह पर है रिजॉल्ट, तो रिजॉल्ट का आंसर है डिटरमिन्ड। लिस्ट बी में देखें नंबर एक पर दिया गया है डिटरमिन्ड, तो आप आंसर वाली लिस्ट में आंसर वाले कॉलम में आप रिजॉल्व के बिल्कुल सामने डिटरमिन्ड लिख देंगे। इसके बाद नंबर सेवन पर लफ्ज है रिप्रोच। रिप्रोच मीन ब्लेम, जो कि नंबर पांच पर दिया गया है, तो आप इस ब्लेम को रिप्रोच के बिल्कुल सामने आंसर वाले कॉलम में लिख देंगे। जी बेटा, तो इसके बाद हमने इसी लेसन का अगला क्वेश्चन करना है।
तो इस लेसन का अगला क्वेश्चन जो है, वो आपकी ग्रामर की बुक में से लिया गया है। Follow words followed by appropriate preposition यानी आपने मुनासिब प्रेपोजिशन का इस्तेमाल करना है। इससे पहले इससे पहले कि मैं प्रेपोजिशन का इस्तेमाल करूँ तो मैं उसे डिफाइन करना ज़रूरी समझता हूँ। तो इसकी डेफिनेशन देखें Preposition is a word that is used before a noun or a pronoun to show place, time and direction. हर्फ जार एक ऐसा लफ्ज होता है जो किसी नाउन या प्रोनाउन से पहले जगह, वक्त या सिमत को ज़ाहिर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आज हम जो प्रेपोजिशन पढ़ेंगे वो 101 से लेकर 105 तक है। तो आप अपनी बुक का पेज नंबर 162 खोल लें। तो आइए पढ़ते हैं बेटा। हाँ जी बेटा 101 पर देखें बेटा punish for punish for punish जो है इसमें बेसिक वर्ड है और इसके साथ जो फार इस्तेमाल किया जा रहा है, ये इसकी प्रेपोजिशन है। यानी पनिश के साथ जो प्रेपोजिशन इस्तेमाल होगी वो फार है। He was punished for stealing ये रेड कलर से जो वर्ड लिखे गए हैं, ये जो है एक बेसिक वर्ड और दूसरा जो है उसकी प्रेपोजिशन है। उसके बाद है 102 पर रिकवर फ्रॉम सेहतयाब होना। अब बेसिक वर्ड रिकवर है और इसका जो प्रेपोजिशन वर्ड है वो फ्रॉम है। यानी रिकवर के साथ फ्रॉम इस्तेमाल किया जाएगा। I hope he will recover from his illness rapidly. 103 पर देखें बेटा रेफर टू इसमें प्रेपोजिशन टू इस्तेमाल की गई है। The matter was referred to the head master the refer was the matter was referred to the head master इसके बाद 104 पर देखें बेटा रिगार्ड फॉर सॉरी 103 पर हाँ जी रिगार्ड फॉर 104 पर रिगार्ड फॉर इसका मतलब है एहतराम। I have great regard for your feelings आपके जज्बात का, के बारे में मेरे दिल में बहुत एहतराम है या मैं बहुत एहतराम रखता हूँ। रिगार्ड फॉर मीन एहतराम होना। अब रिगार्ड यहाँ बेसिक वर्ड है और फॉर जो है वो इसकी प्रपोजिशन है। 105 पर है रिलेट टू ताल्लुक होना। I am related to her इसमें जो प्रपोजिशन इस्तेमाल की गई है वो रिलेट के साथ टू है। तो इसके साथ ही हमारा आज का लेक्चर ख़त्म हुआ। बेटा, इस लेक्चर के बारे में अगर आपको कोई मुश्किल दरपेश आए तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। इंशाअल्लाह मैं हर वक्त आप आपका मददगार साबित होऊंगा और आपको हर किस्म की मालूमात देने के लिए कोशां रहूँगा। इसके अलावा आप हमारे व्हाट्सएप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव लेक्चर आप तक पहुँचते रहें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। वस्सलाम।